हेलो hello friend, नमस्ते, जय माता दी, कैसे हो आप सभी लोग? और ये देखिए, ये पहुँच गई हूँ मैं गंगे मैया पर। और इधर मैं नहा रही हूँ, आप लोगों को दिख रही होंगी। तो ये मेरी सिस्टर है और ये बेटी है उसकी। इतनी भीड़ थी गंगे मैया पर के बहुत ज़्यादा। तो मैं ब्लॉग कल डाल नहीं पाई हूँ, सॉरी उसके लिए। तो मैंने सोचा आज ब्लॉग बना के लाई थी वीडियो तो उसे डाल देती हूँ। तो इधर इतना ठंडा पानी था कि बहुत ज़्यादा। और गंगे मैया पर कहाँ गई हूँ मैं, तो मैं गई हूँ हरिद्वार नहाने के लिए। तो बस अभी ये हम सात तारीख को गए थे और आठ को नहा रहे थे। तो आठ को मेरे बेटे का बर्थडे था, तो हम हरिद्वार में गए थे बर्थडे को मनाने के लिए। मैंने सोचा हर बार इधर मनाते हैं, अब की बार उधर जाते हैं। और मैं कभी गई भी नहीं थी, पहली बार गई थी। तो ये देखिए बेटी उसकी निकल आई है, इतना ठंडा पानी लग रहा था कि बहुत ज़्यादा ठंडा पानी था। और सच में भीड़ भी इतनी ज़्यादा थी कि बहुत ज़्यादा। और मैं नहाते नहाते बच भी गई थी कि एक का धक्का लगा और मेरे पैर उखड़ गए, ऐसा लगा बह जाती नहीं तो बच गई मैं। तो मैं ये देखिए ये देखिए अभी धक्का लगा था और मैं बच गई थी, नहीं तो गिर जाती। तो हर कोई मतलब घर में या कहीं पर बर्थडे मना लेता है, तो मैंने सोचा कि चलिए अब की बार वहाँ मनाते हैं। होटल वगैरह में जाके हम होटल में ही रुके थे और मना लेते हैं, पर मैंने सोचा कि गंगा जी के घाट पर, और इधर देवी माँ भी हैं, बहुत सारे मंदिर हैं, मनसा देवी वगैरह, तो हम मना के आते हैं, तो उधर ही गई थी। और बादल बहुत ज़्यादा हो रखे हैं, तो ये देखिए कितनी भीड़ है कि पैर रखने को भी जगह नहीं थी, इतनी ज़्यादा भीड़ थी इधर। तो बस गंगा में नहाना धोना हो गया है हमारा। और इधर देखिए मंदिर पर चढ़ाई कर रहे हैं, मनसा देवी की चढ़ाई जो है बहुत सारी चढ़ाई थी और सच में मेरे पैर भी सूज गए हैं। अभी एडिटिंग कर रही हूँ तो मेरे पैर बहुत ज़्यादा सूज गए हैं। तो वीडियो तो बहुत छोटा सा बनाया है, बहुत ऊँची चढ़ाई थी। और बहुत से लोग जो मतलब पालकी वगैरह होती हैं उनसे भी चढ़ते हैं, पर इस तरह से चढ़ने में अच्छा लग रहा था। उधर तो मुझे पता भी नहीं चला था। और ये वाला ब्लैक सूट पे जो पहन रखा है, ये वाला मैं चढ़ाई कर रही हूँ, तो ये देखिए। और मतलब अच्छा लग रहा था चढ़ने में, ये नहीं लग रहा था कि इतनी ऊपर चढ़ रहे हैं, तो बहुत अच्छा लग रहा था। और बहुत ज़्यादा भीड़ थी मंदिर में भी, बहुत ज़्यादा। और बोलते हैं ना बच्चे नहीं थकते तो मेरी सिस्टर की ये बेटी है, ये जा रही है देखो। और बच्चे नहीं थकते हैं बिल्कुल भी। मैं, हम लोग तो भी मतलब जहाँ लगता था कि थोड़ा सा रुक जाते, दो मिनट, एक मिनट के लिए भी नहीं रुकते ज़्यादा देर और फिर चढ़ते जाते। तो ये देखिए इतनी ऊँची चढ़ाई है कि बहुत ज़्यादा। और जहाँ मैं होटल में रुकी थी वैसे वहाँ से मूर्ति दिखती हैं, पर चढ़ाई बहुत ज़्यादा थी, बहुत ज़्यादा। पर चढ़ के बहुत अच्छा लगा था मंदिर में जा कर के, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। तो ये देखिए वो तो कैसी दौड़ दौड़ के चढ़ रही है। और ये देखिए इधर हम लोग मंदिर में चढ़ाई करके पहुँच गए हैं। तो ये भी मंदिर में भी अभी ऊपर को भी जहाँ मतलब मेन देवी हैं, वहाँ ऊपर चढ़ाई करनी है अभी। तो ये देखिए इधर लाइन में लग गए हैं, इतनी ज़्यादा भीड़ थी इधर। और इधर से ही आगे को कैमरा बंद करवा देते हैं, कैमरा नहीं चालू है। तो जहाँ तक होगा वहाँ तक दिखाएँगे। ये देखिए कितनी भीड़ है, क्योंकि देवी माँ के अंदर दर्शन के लिए कैमरा अलाउ नहीं है, कैमरा नहीं चलाने देते हैं। बाकी जहाँ तक मैंने वीडियो थी वहाँ तक बनाई थी। और बहुत ज़्यादा भीड़ थी मतलब निकलना आप लोग देख सकते हो कि मुश्किल था। और इस बहाने से मैं घूम के भी आ गई। मैं पहली बार गई थी, मैं हरिद्वार में नहीं गई थी कभी भी। और वैसे दिल्ली से नज़दीक है हरिद्वार, ज़्यादा दूर नहीं है। ट्रेन से चार घंटे लगे थे। और ये देखिए इतनी ऊपर से नीचे को पहाड़ ही पहाड़ दिखाई देते हैं और गंगे मैया दिखाई देती हैं। तो ये चारों तरफ़ जो मूर्ति बनवा रखी हैं वो हैं। तो बस अब नीचे को उतर के चलते हैं। तो यहाँ देख रही थी मैं कि यहाँ से मतलब जो ये देखिए गंगे मैया के दिखाई दे रही हैं, चारों तरफ़ वो बह रही हैं, बहुत ज़्यादा मतलब ये देखिए नज़दीक से करके। और ये बीच में उनकी मूर्ति है लक्ष्मी माँ की और ये भोले बाबा की है इसमें बीच गंगे में। तो वही दिखा रही थी। <clears throat> और बहुत उधर तक गंगे मैया हैं। बहुत लोग जो वीडियो देखते होंगे वो भी हरिद्वार घूम के आए होंगे, देखा होगा, पर मैंने तो नहीं देखा था, पहली बार देखा था। तो मैंने सोचा आप लोगों को भी दिखा दूँ। सच में जाके बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत मन लग रहा था उधर। तो बस चलिए अब नीचे को उतर, और ये देखिए चढ़ाई कर रहे हैं, कितना मुश्किल हो रहा है। कोई कोई तो बच्चे लेके चढ़ रहा है, उनको तो बहुत मुश्किल। और ये देखिए, ये हम लोग बैठ गए हैं गंगा मैया की शाम की जो आरती होती है उसके लिए। छः बजे जाके बैठे थे, साढ़े सात बजे आरती हुई और इतनी ज़्यादा भीड़ थी आरती के लिए। बोलते हैं हरिद्वार में गए हो, अगर आरती नहीं देखी, मेन जो आरती होती है शाम की तो कुछ भी नहीं देखा, देखने को नहीं मिल रहा था, इतनी पब्लिक थी, इतनी पब्लिक थी बहुत ज़्यादा। तो आरती स्टार्ट हो गई है, आप लोग भी देख लीजिए कितनी बड़ी आरती होती है, बहुत ज़्यादा। ये सारे मंदिर हैं जो, और पब्लिक देखिए कितनी ज़्यादा है। तो ये देखिए किस तरह से आरती हो रही है, सच में बहुत अच्छा लग रहा था देख करके। एक से डेढ़ घंटे बैठे थे हम, डेढ़ घंटे उधर, और डेढ़ घंटे पता ही नहीं चला कि कहाँ गया। आरती में इतना मन लग रहा था, इतना अच्छा लग रहा था देख करके कि बहुत ज़्यादा। और वीडियो थोड़ा सा मैंने फास्ट कर दिया है, तो ये देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत बड़ी आरती चल रही है। और इतना पब्लिक को कंट्रोल करना मुश्किल है कि जब तो बैठा ही थी, बैठ गई थी और पब्लिक खड़ी, बहुत ही ज़्यादा पब्लिक है। तो ये देखिए किस तरह से आरती चल रही है और पब्लिक दिख रही होगी आपको नीचे से लेकर ऊपर तक। इस तरफ से मैं वीडियो बना रही हूँ, उस तरफ भी पब्लिक भरी हुई है और सामने भी पब्लिक भरी हुई है। तो ये देखिए लोग खड़े हो गए, नहीं क्योंकि वीडियो वगैरह बनाते हैं, फ़ोटो वगैरह खींचते हैं तो नहीं दिखता है। तो जितने भी मंदिर हैं चारों तरफ को आरती है गंगे मैया की। और मैं रुक के आई थी इसलिए हमने आरती देखी थी, नहीं रुकते तो आरती देखने को नहीं मिलती थी। तो और चलिए तो फिर अभी आ गई हूँ मैं आरती देखने के बाद। ये शिवलिंग की जो मूर्ति खड़ी है, इतनी लंबी मूर्ति है गंगे मैया में बहुत ज़्यादा, तो उधर को आ गए हम देखने के लिए। तो ये देखिए मुँह अच्छे से ऊपर को दिखाई भी नहीं दे रहा था और ऊपर लाइट भी नहीं थी, तो अच्छे से वीडियो भी नहीं बन पाई है। और ये है दूसरे दिन का, ये जिस दिन हम आए थे मतलब नौ तारीख को, तो उस दिन का है। उस दिन भी मैं नहाने गई थी, नहा करके तभी आए थे। तो ये देखिए आज भी पब्लिक कितनी है कि बहुत ज़्यादा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कर देना। और मेरे बेटे का बर्थडे था आठ तारीख को, मैं इसलिए गई थी। और वैसे तो हर जगह हर कोई मना लेता है, पर ऐसी जगह बहुत कम मनाते हैं, तो मैं गई थी। तो मैंने गंगे मैया के मतलब घाट पे ही बिल्कुल गंगे मैया के जाके ही भी केक भी काटा था, अंदर होटल में नहीं काटा था क्योंकि अंदर सब लोग काटते हैं, सब करते हैं। मैंने सोचा कुछ अलग करते हैं, तो बस चलिए नहाना धोना हो गया है, अभी नहा ही रहे हैं। तो एक बार तो मैं नहा के निकल आई थी, फिर ये बोले चल दोबारा से चलते हैं तो मैं फिर से गई थी। और पानी तो बहुत ठंडा था, दो एक डुबकी लगाओ और सच में बहुत ही ज़्यादा, और बारिश और बढ़ गई थी आज तो तो इतना ज़्यादा पानी ठंडा था कि बहुत ज़्यादा। तो ये देखिए, बाय, कल मिलती हूँ आप लोगों से।